अक्सर सहयोगी दल बीजेपी पर आरोप लगाते हैं कि सरकार में उनकी बात नहीं सुनी जाती, लेकिन अब यही तोहमत बीजेपी के ही नेता ने लगाई है। जी हां, पीएम मोदी के गढ़ गुजरात में बीजेपी के खिलाफ विरोध के सुर बुलंद हो गए हैं। पार्टी के एक विधायक ने सरकार के विरोध में मोर्चा खोलते हुए अपना पद छोड़ दिया है और इस बगावत ने गुजरात से लेकर राज्यसभा तक बीजेपी के सामने मुश्किल खड़ी कर दी है। गुजरात विधानसभा चुनाव के बाद से ही पीएम मोदी के गढ़ गुजरात में बीजेपी की हालत ठीक नहीं है। पहले पार्टी ने सीटों को गंवाया और अब नेता भी उसका साथ छोड़ रहे हैं। बीजेपी के विधायक केतन भाई ईमानदार ने पद को त्यागने का ऐलान कर दिया है और उसकी वजह कोई और नहीं बल्कि बीजेपी की मनमानी है। उन्होंने अपने त्यागपत्र में भी रूपाणी सरकार की मनमर्जियों को जिम्मेदार ठहराया है। केतन भाई ने कहा कि मैंने अपने विधानसभा क्षेत्र के लोगों की जो मांग थी उसे सरकार और प्रशासन के सामने रखा था, मगर सरकार और बाबुओं के ढीले रवैये के कारण जनता के प्रतिनिधि के तौर पर अब मैं विधायक का पद छोड़ रहा हूं। सरकारी अधिकारी जनप्रतिनिधि का मान सम्मान नहीं रखते हैं। उनकी ये बगावत बीजेपी की बेचैनी बढ़ा रही है, क्योंकि अप्रैल में राज्यसभा के चुनाव होने हैं। उससे पहले विधायकों का जाना 102 सीटों वाली पार्टी के लिए बड़ी मुसीबत बन सकता है, क्योंकि बीजेपी की कमजोरी का फायदा उठाकर कांग्रेस अपनी ताकत बढ़ाने में जुट गई है। कांग्रेस ने कहा कि वो केतन भाई से संपर्क कर उन्हें कांग्रेस में लाने की कोशिश करेगी। गुजरात कांग्रेस के प्रभारी राजीव सातव ने ट्वीट कर कहा कि गुजरात में बीजेपी सरकार से न सिर्फ गुजरात की जनता बल्कि उनके खुद के विधायक इस स्तर तक नाराज हैं कि सावली से विधायक केतन ईमानदार ने अपना पद छोड़ दिया है। सुशासन वाली बीजेपी सरकार जो अपने विधायकों की नहीं सुन रही है और उनकी मांगों को अनदेखा कर रही है, वो जनता की परेशानी क्या हल करेगी। इस ट्वीट के जरिए उन्होंने बीजेपी के बागी नेता का समर्थन किया है और उन्हें अपना साथी बनाने की कोशिश की है। अब देखना होगा कि क्या राज्यसभा चुनाव से पहले कांग्रेस की ये कोशिश बीजेपी को कमजोर कर पाती है या नहीं। db live ki report.